ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी टमाटर का सूप जो कि हम आज बनाने वाले हैं, जो कि बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी होता है। चाहे वो बड़े हों या बच्चे, सबके लिए बहुत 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 स्वादिष्ट है। बिल्कुल होटल स्टाइल बना बना करके हम तैयार करेंगे। तो कलर देख सकते हैं आप कि देखते ही मुँह में पानी आ रहा है। खट्टा मीठा ये tomato soup. तो चलिए बनाते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में गाइस। तो आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर का सूप। तो ये देखिए, हमने चार बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, जो कि करीब होंगे 250 ग्राम के करीब। तो देखिए, इनको करेंगे हम बॉयल। तो देखिए कैसे करते हैं। है गाइस, एक बात और, टमाटर को आप साफ़ सुथरा धो के और अच्छे से लें, क्योंकि इस टमाटर को हम जिस पानी में बॉयल करेंगे उस पानी का भी यूज़ करेंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने प्लस का निशान लगा दिया है अपने टमाटर पर। ये देखिए इस तरह से, और इसको हम कर लेंगे बॉयल, ठीक है। तो देखिए, इसमें हम डाल देंगे डेढ़ ग्लास पानी, डेढ़ ग्लास के करीब पानी ऐड करेंगे और इसको हम बॉयल कर लेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, हमने अपना रख दिया है फ्लेम पर बॉयल करने के लिए। तो ये हमारे टमाटर जो हो गए हैं बॉयल। तो देखिए बॉयल होने लगे टमाटर, अच्छे से निकलने लगा है, ठीक है। ये देखिए, इसकी सबसे बड़ी टमाटर की पहचान की देखिए इसका छिलका जो है वो उतरने लगा है अपने आप। तो इसको हम तीन मिनट कुल पकाएंगे टमाटर को। देखिए हम इसमें समय भी बताते जा रहे हैं। तो ये देखिए तीन मिनट पक चुका है और ये छिलका देखिए कितनी आसानी से अपने आप ऊपर आ चुका है। तो फ्लेम को करेंगे बंद बंद और टमाटर को हम अलग निकाल कर रख लेंगे। तो ये देखिए इनको थोड़ा सा कट कर देंगे इस तरह से स्पून से। अच्छे से बॉयल हो चुके हैं तो ये स्पून से ही कट जाएंगे। तो ये इस तरह से हम इनके छिलके भी निकाल देंगे, क्योंकि छिलकों से इसका टेस्ट हो जाता है ख़राब, तो इसलिए छिलके हम ज़रूर निकाल देंगे। तो ये देखिए हमारे हो चुके हैं ठंडे। तो हमें आगे क्या करना है, ग्राइंडर में डालकर इसको ग्राइंड कर लेना है। एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने ले लिया जो कि ग्राइंडर में हम डाल देंगे। टमाटर के साथ ये भी ग्राइंड हो जाएगा। आपके अगर आपके पास लहसुन और अदरक का पेस्ट रखा है तो आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए एक बात और गाइस, जैसे हम अगर टमाटर डाल रहे हैं तो इसमें ऐसे टमाटर की जो आँख होती है उसको भी हटा देना है, क्योंकि टेस्ट उससे भी ख़राब हो जाता है। और ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे तो इसके जो बीज होंगे वो भी ग्राइंड नहीं होते हैं आसानी से, तो वो भी निकल जाएंगे छानते समय। तो इसको हम डालकर देखिए सबको पेस्ट बना लेंगे। एक बात और गाइस, टमाटर अच्छे से ठंडा हो जाए तभी आप पीसें, वरना इसका ढक्कन खुल जाएगा। तो देखिए हमने डाल दिया है हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, इसको हमने कर लिया ग्राइंड। तो इसको हम चलिए छान लेते हैं। तो देखिए, सूप छानने वाली जो छन्नी होती है वो किसी के सबके पास नहीं होती है, हर किसी के पास। तो हम क्या करेंगे, नॉर्मल आटा छानने वाली चलनी ले लेंगे जिससे हम आटा छानते हैं, तो उसी से हम छान लेंगे, क्योंकि जो चाय छानने वाली छन्नी होती है उससे भी नहीं छनेगा, क्योंकि वो बहुत बारीक होती है। तो इस वजह से हम आटा वाली अपनी ले लेंगे चलनी। तो इस तरह से देखिए छान लेंगे हम अच्छे से करते हुए। तो इसका जो पल्प होगा उसको थोड़ा सा दबा दबा करके छानेंगे और सारा कुछ अंदर चला जाएगा। तो ये देखिए सारा छन चुका है, तो ये रह गया है खाली बीज बीज, तो इसको हम निकाल देंगे, अलग हटा देंगे। और जो पानी जो हमने जिसमें टमाटर अपने बॉयल करे थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे, जिससे कि जो छन्नी में लगा हुआ है टमाटर प्यूरी उसको हम सारा की अपने टमाटर में कर लेंगे। तो वो पानी भी ऐड कर दिया इसमें, देखिए इस तरह से। तो चलिए अब उसी बर्तन में हम इसको पकाते हैं। एक बात और गाइस, हम इसमें दूध की मलाई या फिर बटर नहीं यूज़ कर रहे हैं, आप चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम करेंगे बॉयल। तो देखिए इस समय कितना अच्छे से कलर लग रहा है हमारे टमाटर का। तो इस तरह से बॉयल करेंगे। ये ले लिया हमने कॉर्न स्टार्च, हम कॉर्न स्टार्च का यूज़ करेंगे। तो अभी हम इसे रख देते हैं, एक स्पून के करीब कॉर्न स्टार्च ले लिया है। तो चलिए अब इसे हम देखते हैं, इसमें कर लिया लाते हैं बॉयल। तो जब टमाटर जब हमारे इस टमाटर के सूप में बॉयल आ जाएगा तब हम आगे इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमारे टमाटर के सूप में बॉयल आ चुका है अच्छे से। अब इसको हम चलाते हुए एक मिनट के लिए इसको पक कर पका लेंगे, यानी कुक कर लेंगे टमाटर के सूप को। और इसमें कुछ चीज़ें हम ऐड करेंगे, कलर ऐड करेंगे, क्योंकि हम होटल स्टाइल बता रहे हैं इसलिए हम कलर ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, कलर को नॉर्मल बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से चलाते हुए हम पका लेंगे एक मिनट। और अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक, ठीक है, स्वाद के अनुसार थोड़ा, सूप में थोड़ा ही नमक अच्छा लगता है इसलिए थोड़ा सा नमक हमने हाफ टेबल स्पून से भी कम यूज़ किया हुआ है। आप अपने स्वाद के अनुसार कर लें। देखिए ये जो झाग आता है इसमें टमाटर में, ये देखिए लहसुन का पेस्ट, लहसुन का पाउडर सॉरी, तो इसको डाल दिया है इसमें, पक जाएगा वो भी साथ में ही। देखिए इसमें गाइस झाग आ रहा है, आप चाहें तो इस झाग को हटा सकते हैं। हमारे में इतना ज़्यादा झाग नहीं आ रहा है तो हम इतना ज़्यादा झाग का यूज़ नहीं करेंगे। तो ये देखिए इसमें हम ऐड करेंगे कस्टर्ड पाउडर अपना हिलाते हुए। तो पहले चला लिया चम्मच स्पून से और अब इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए एक स्पून के करीब कस्टर्ड पाउडर पड़ चुका है, देख सकते हैं। तो ये कलर देखिए कितना अच्छा सा आया है हमारा।
तो ये देखिए इस तरह से हम कुक कर लेंगे। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद भी हमें एक मिनट कुक करना है। ये देखिए अब इसमें स्वाद के अनुसार चीनी ऐड करेंगे। दो से तीन स्पून हम चीनी ऐड कर लेंगे। एक बात और गाइस, उबालते हुए हमने तीन मिनट उबाला था टमाटर को, एक मिनट हमने ऐसे ही पका लिया है और एक मिनट हमने कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद पकाया है। तो ये देखिए अब हम इसमें टमाटर सॉस यूज़ कर रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं दो बड़े चम्मच। ठीक है, आपको क्योंकि ये टमाटर जो सूप है ना, तो इसमें ये टमाटर का सॉस डालते हैं, टमाटर सॉस, तो इससे जिसका टेस्ट है ना वो बैलेंस हो जाता है, थोड़ा सा चटपटा बन जाता है ना, इस वजह से। इस तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद सर्व करेंगे। ये देखिए गाइस, हमारा यम्मी टेस्टी tomato soup बनकर तैयार है। कितना टेस्टी लग रहा है, इसका कलर तो इतना प्यारा लग रहा है ना, बिल्कुल होटल से भी अच्छा कलर इसका आता है इस तरह से बनाने पर। बस इसमें कुछ बातें ही ध्यान रखनी है कि टमाटर जो हम लेने हैं लेने हैं हमको, वो अच्छे रेड वाले टमाटर लेने हैं, पल्पी वाले लेने हैं जिसमें पल्प अच्छा सा हो। और इसे बॉयल तीन मिनट करना है, उसके छिलके हटा देने हैं और उसकी आँख भी हटा देनी है टमाटर की। और टमाटर डालने के सूप को एक मिनट पका लेना है, फिर कॉर्न स्टार्च डालकर एक मिनट और पका लेना है, यानी टोटल पाँच मिनट में बना करके आपको ये सूप तैयार करना है। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो like, subscribe and share. Thank you.